नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि O2 टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, O2 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और O2 टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यहां भी दिस्कस करेंगे कि O2 टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन कंडिशन्स में O2 टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है, O2 टैबलेट के अंदर दो एंटिबायोटिक दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, O2 टैबलेट के अंदर और निडाजोल 500 mg और ओफ्लोकसासिन 200 mg होता है, O2 टाबलेट का उपयोग शरीर में bacterial और parasitic infection होने पर किया जाता है, O2 टाबलेट का उपयोग मुख्य रूप से पेट में infection होने पर और डाइरिया यानी दस्त होने पर किया जाता है, ओटू टाबलेट पेट के इंफेक्शन को खत्म करके डाइरिया की समस्या को ठीक करती है. इसके अलावा डॉक्टर तवचा पर कोई घाव या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर, फैफरों में इंफेक्शन होने पर, दातों या मसूरों में इंफेक्शन होने पर, पेश की बहुत सी ऐसी कंडीशन्स है जिनमें आपका डॉक्तर ओटू टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की ओटू टैबलेट की वज़से क्या साइड हो सकते हैं जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, चक्कर आना, भूप कम लगना, बधजमी और सिर्दन्थ हो सकता है अब हम डिसकस करेंगे की ओटू टैबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है ओटू टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रिक्मेंडेड हो शरीर के वजन और इंफेक्शन की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको O2 टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए आपको O2 टैबलेट को उतने समय तक पूरा लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने O2 टैबलेट को लेने की सला दी है क्योंकि O2 टैबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इंफेक्शन वापिस आ सकता है अब हम डिसकस करेंगे कि O2 टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में O2 टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए क्योंकि लिवर और किड्नी की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में O2 टैबलेट की डोज घटानी पड़ सकती है प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए O2 टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को O2 टैबलेट को नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका O2 टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं